Hello and welcome to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम ipc 1860 आज के वीडियो में हम ipc 1860 के चैप्टर सेकंड जो जनरल एक्सप्लेनेशन है, इसमें सेक्शन 6 से लेकर सेक्शन 52A तक दी गई है, उसके सेक्शन 29 को डिस्कस करेंगे। 29 से पहले की जो सेक्शंस है वो मैंने इससे पहले की वीडियो में कवर की हुई है, तो आज हम सेक्शन 29 को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सेक्शन 29 document के बारे में बताता है, hindi में दस्तावेज। तो ipc में दस्तावेज या documents किसे कहेंगे वो इस सेक्शन में बताया गया है कि ये जो वर्ड है documents वो किस चीज को डिनोट्स करता है। देखिए, ipc के अनुसार किसी भी सब्सटेंस, सब्सटेंस मीन्स कोई भी पदार्थ, किसी भी पदार्थ के द्वारा, किसी भी पदार्थ पर, किसी भी सब्सटेंस पर कोई भी चीज लेटर्स द्वारा या फिगर द्वारा या मार्क द्वारा एक्सप्रेस की गई हो, व्याख्या की गई हो उस पर, तो वो documents कहलाई जाएगी अगर वो एविडेंस में एज ए एविडेंस यूज हो सकती है। ठीक है, तो documents किसे कहेंगे? किसी भी सब्सटेंस पर लेटर्स द्वारा, किसी भी लेटर्स द्वारा मीन्स किसी भी लैंग्वेज का हो सकता है, ABC, ए, आ, या किसी भी अदर लैंग्वेज का, किसी भी तरह का लेटर्स द्वारा या किसी भी चित्र के द्वारा, किसी भी फिगर के द्वारा या किसी भी चिन्ह के द्वारा अगर एक्सप्रेस की गई है, उस पर व्याख्या की गई है और उसको एविडेंस के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, तो वो चीज documents कहलाएगी। इसमें एक्सप्लेनेशन दिया गया है, तो सेक्शन 29 का फर्स्ट एक्सप्लेनेशन हम देखते हैं। इसको आप अपने बेयर एक्ट में पढ़ ले पहले और उसके बाद मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं।
एक्सप्लेनेशन फर्स्ट कहता है कि ऐसा documents जो लेटर्स, वो तो आप समझ ही गए कि documents किसे कहते हैं। तो documents जरूरी नहीं है कि वो कोर्ट ऑफ जस्टिस मीन्स न्यायालय के लिए ही बनाया गया हो, वो किसी भी सब्सटेंस पर कोई भी लेटर्स, फिगर या मार्क्स के द्वारा जो भी एक्सप्रेस किया गया है कोई भी, तो वो न्यायालय के लिए बना हुआ वो एविडेंस, ये जरूरी नहीं है। तो पहला एक्सप्लेनेशन यही कहता है कि यह जरूरी नहीं है कि वो एविडेंस कोर्ट ऑफ जस्टिस के लिए बनाया गया हो। और इसमें इलिस्ट्रेशन है, उसको आप बुक से पढ़ सकते हैं। तो फर्स्ट में इलिस्ट्रेशन फर्स्ट में बताया गया है कि कोई भी टर्म्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट एक documents है, ठीक है, कोई भी टर्म्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट एक documents है, कोई power of attorney एक documents है, कोई भी बैंक द्वारा बनाया गया चेक, ठीक है, बैंक द्वारा बनाया गया कोई भी चेक, ठीक, कोई भी मैप या कोई भी प्लान, कोई भी रिटन डायरेक्शंस या कोई भी इंस्ट्रक्शंस एक documents है। तो इलिस्ट्रेशन फर्स्ट में ये चीज आप बुक से देख सकते हैं। इसमें section 29 में एक्सप्लेनेशन 2 भी है और एक इलिस्ट्रेशन लास्ट में दिया गया है। तो इसके लिए सबसे पहले हम इलिस्ट्रेशन देख लेते हैं, उसके बाद एक्सप्लेनेशन 2 पर आएंगे। इलिस्ट्रेशन में दिया गया है कि कोई भी बिल ऑफ एक्सचेंज के बैक साइड में अगर कोई अपना नाम लिख देता है, बिल ऑफ एक्सचेंज पे कोई अपना नाम लिख देता है तो वो भी काफी है इसको एक documents मानने के लिए, इसको पे करने के लिए। बिल ऑफ एक्सचेंज को एक बार हम समझ लेते हैं कि बिल ऑफ एक्सचेंज है क्या। देखिए, कोई भी मान लीजिए एक ए एक होलसेलर है और बी एक शॉपकीपर है, इसका माल बी के पास जाता है, लेकिन बी कहता है कि मैं पेमेंट आपको 2 महीने के बाद दूंगा। जो माल इसके पास, इसकी दुकान पर ए का गया है, वह कहता है कि इसका जो पे होगा, जो पेमेंट मैं करूंगा वो 2 महीने के बाद करूंगा। तो यह ए इस बी से एक बिल ऑफ एक्सचेंज ले लेता है। बिल ऑफ एक्सचेंज एक तरह का लेटर है जिस पर लिखा रहेगा कि आज की डेट के इतने समय बाद, मान लीजिए दो मंथ है तो 2 महीने बाद यह मुझे इतने रुपीज देगा। तो ये बिल ऑफ एक्सचेंज है। आप इसको गूगल में जाकर देख सकते हैं कि बिल ऑफ एक्सचेंज क्या चीज है। तो बिल ऑफ एक्सचेंज पर अगर वो बैक साइड में बी जो कि एक शॉपकीपर है, अगर केवल अपना नाम इंडोर्स कर देता है तो वह ही, केवल वही काफी है इसको पेमेंट दिलाने के लिए। ठीक है, एक्सप्लेनेशन 2 में यही है कि कोई भी लेटर, कोई भी documents जो कि किसी लेटर्स या फिगर्स या मार्क्स के द्वारा यह एक्सप्रेस करता है कि मर्केंटाइल हो या कोई अदर यूजेज हो, मर्केंटाइल हो या कोई अदर यूज हो, या मर्केंटाइल मीन्स कोई भी कमर्शियल, वाणिज्यिक, व्यवसायिक, कोई भी व्यवसायिक यूजेज हो उसका प्रथा हो या कोई अदर प्रथा हो, उसमें अगर कोई भी एक्सप्रेस कोई भी चीज की गई है, जैसे इसने इसके पीछे अपना नाम लिखा है तो बेशक उसने एक्चुअली जो एक्सप्रेस करना हो वह ना लिखा गया हो तो भी वह documents माना जाएगा। मीन्स केवल उसने नाम पीछे लिखा है अपना, ये नहीं लिखा है कि pay to account holder या पे टू होल्डर, यह लिखना भी जरूरी नहीं है। तो केवल नाम इंडोर्स करना ही काफी है इसको ए को पेमेंट दिलाने के लिए। सेक्शन 29 में इतना ही है। इसके बाद है सेक्शन 29A। तो section 29A में है electronic record, electronic documents, sorry.
तो section 29A IPC में बताया गया है कि जो IT act 2000 की सेक्शन 2 सबसेक्शन 1 के क्लोज टी में जो डेफिनेशन इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड, इलेक्ट्रॉनिक documents की दी गई है, वो ही सेक्शन 29 में मानी जाएगी। अब IT act 2000 की सबसेक्शन सेक्शन 2 की सबसेक्शन 1 की क्लोज टी में है कि कोई भी कंप्यूटर का डाटा या रिकॉर्ड या ऑडियो या वीडियो या कोई भी माइक्रोफिल्म या रिसीव या सेंड किया गया कोई भी जो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में रिसीव्ड या सेंड किया गया कोई भी डाटा है, यह सब इलेक्ट्रॉनिक documents होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में।